मम पुत्र पौत्र सौभाग्य वृद्धि श्री मंगला गौरी प्रीति अर्थ पंच वर्ष पर्यंत मंगला गौरी व्रत अहम करिष्ये। माँ मंगला गौरी की जय हो, भगवान शंकर की जय हो। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय। आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ, माँ पार्वती मंगला गौरी की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार एक समय की बात है, एक शहर में धर्मपाल नाम का एक व्यापारी रहता था। उसकी पत्नी काफ़ी खूबसूरत थी और उसके पास काफ़ी संपत्ति थी, लेकिन उनके कोई संतान नहीं होने के कारण वह काफ़ी दुखी रहा करते थे। ईश्वर की कृपा से उनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई, लेकिन वह अल्पायु था। उसने उसे यह श्राप मिला था कि 16 वर्ष की आयु में सांप के काटने से उसकी मृत्यु हो जाएगी। संयोग से उसकी शादी 16 वर्ष से पहले ही एक युवती से हुई, जिसकी माता मंगला गौरी व्रत किया करती थी। परिणाम स्वरूप उसने अपनी पुत्री के लिए एक ऐसे सुखी जीवन का आशीर्वाद प्राप्त किया था, जिसके कारण वह कभी भी विधवा नहीं हो सकती थी। अतः अपनी माता के इसी व्रत के प्रताप से धर्मपाल की बहू को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति हुई। इस वजह से धर्मपाल के पुत्र ने 100 साल की लंबी आयु प्राप्त की। तभी से ही मंगला गौरी व्रत की शुरुआत मानी गई है। इस कारण से सभी नवविवाहित महिलाएं इस पूजा को करती हैं तथा गौरी व्रत का पालन करती हैं और अपने लिए एक लंबी, सुखी और स्थायी वैवाहिक जीवन की कामना करती हैं। जो महिलाएं उपवास का पालन नहीं कर सकती हैं, वे भी कम से कम पूजा तो करती ही हैं। इस कथा को सुनने के बाद विवाहित महिला अपनी सास तथा ननद को 16 लड्डू देती हैं। इसके बाद वे यही प्रसाद ब्राह्मण को भी देती हैं। इस विधि को पूरा करने के बाद व्रती 16 बाती वाले दिए से देवी की आरती करती हैं। व्रत के दूसरे दिन बुधवार को देवी मंगला गौरी की प्रतिमा को नदी या पोखर में विसर्जित कर दिया जाता है। माँ गौरी की प्रतिमा को विसर्जन करने से पहले जब आप आरती कर लें, पूजा कर लें, उसके बाद में माँ गौरी के सामने हाथ जोड़ करके अपने समस्त अपराधों के लिए पूजा एवं हुई भूल चूक के लिए क्षमा मांगनी चाहिए। इस व्रत और पूजा को परिवार की खुशी के लिए लगातार 5 वर्षों तक किया जाता है। क्षमा मांगने के बाद में फिर दूसरे दिन आप सारा दिन व्रत करें और दूसरे दिन दिन बुधवार को मंगला गौरी की जो प्रतिमा है, प्रतिमा तो नहीं, मूर्ति जो होती है, मिट्टी की जो मूर्ति होती है, उसका विसर्जन किया जाता है। अतः शास्त्रों के अनुसार यह मंगला गौरी व्रत नियमों के अनुसार करने से प्रत्येक मनुष्य के वैवाहिक सुख में बढ़ोतरी होती है, पुत्र पौत्र भी अपना जीवन सुखपूर्वक गुजारते हैं। ऐसे इस व्रत की महिमा है। माँ मंगला गौरी का जो व्रत है श्रावण मास के मंगलवार के दिन किया जाता है। हर मंगलवार को किया जाता है। बहुत लोग किसी इच्छा से, किसी मनोवांछित इच्छा से इस व्रत को उठाते हैं। सावन के महीने से, सावन के महीने में जो मंगलवार आता है तो उस पहले मंगल से उठाते हैं और यह मान के चलते हैं कि मेरी जब यह मनोकामना पूरी हो जाएगी तब मैं इस व्रत का उद्यापन करूंगी। तो इसका नियम विधान यह है कि या तो ये पूरे एक साल तक व्रत किया जाता है, सावन से उठा करके पूरे साल भर तक व्रत करते हैं, और अगले सावन जब आएगा, अगले साल के सावन में महीने में इसका उद्यापन किया जाता है। और दूसरा ये है कि पाँच साल तक हर मंगलवार के दिन सावन के महीने से उठाते हैं और पाँच साल तक लगातार हर मंगलवार के दिन माँ मंगला गौरी का व्रत रखते हैं, कथा सुनते हैं, विधि विधान से मंगला गौरी की पूजा करते हैं, सब परिवार भक्ति भाव से आनंद पूर्वक माँ की आरती करते हैं। सबसे बड़ा नियम माँ मंगला गौरी का ये है कि सोलह बाती का दीपक जलाना चाहिए। माँ मंगला गौरी की पूजा का विधान बता रही हूँ। नित्य कर्मों से निवृत्त होकर साफ सुथरे धुले हुए नए वस्त्र धारण करके व्रत करना चाहिए। माँ मंगला गौरी पार्वती का चित्र हो अथवा प्रतिमा हो, मूर्ति हो, जो भी हो उसे लें। फिर निम्न मंत्र के साथ में व्रत करने का संकल्प लें। मम पुत्र पौत्र सौभाग्य वृद्धि श्री मंगला गौरी प्रीति अर्थ पंच वर्ष पर्यंत मंगला गौरी व्रत अहम करिष्ये। तत्पश्चात मंगला गौरी के चित्र या प्रतिमा को एक चौकी पर लाल वस्त्र बिछाकर स्थापित किया जाता है। प्रतिमा के सामने एक घी का दीपक आटे से बनाया हुआ होता है। दीपक ऐसा हो कि जिसमें सोलह बातियां लगाई जा सकें। कुमकुम गुरु लिप्तांगा सर्वाभरण भूषिताम नीलकंठम प्रियाम गौरी वंदेहम मंगला आवाहयाम। इस मंत्र को बोलते हुए माता गौरी का आवाहन करें और षड उपचार विधि पूर्वक उन्हें पूजन करें। माता के पूजन के पश्चात उनको सभी वस्तुएं सोलह की संख्या में होनी चाहिए। सोलह माला, लौंग, सुपारी, इलायची, फल, पान, लड्डू, सुहाग की सामग्री, सोलह चूड़ियाँ, मिठाई अर्पण करें। इसके अलावा पांच प्रकार के सूखे मेवे, सात प्रकार के अनाज जिसमें गेहूं, उड़द, मूंग, चना, जौ, चावल और मसूर आदि चढ़ाएं। पूजा के बाद मां मंगला गौरी की कथा सुनी जाती है। इस व्रत में एक ही समय अन्न ग्रहण करके पूरे दिन मां पार्वती की आराधना की जाती है। शिव प्रिया पार्वती को प्रसन्न करने वाला यह सरल व्रत करने वालों को अखंड सौभाग्य तथा पुत्र प्राप्ति का सुख मिलता है। माँ मंगला गौरी का यह ध्यान जरूर करें, इस मंत्र को जरूर पढ़ें। नमो देवे महादेवाय शिवाय संतम नमः, नमः प्रकृति भद्राय नियतः प्रणताम स्मताम। श्री गणेश अंबिकाभ्याम नमः, ध्यानम समर्पयामि। कथा सुनने के बाद में माँ गौरी की प्रतिमा के सामने जहाँ आप पूजा कर रहे हैं उस जगह पर पूरे परिवार सहित माता रानी से क्षमा प्रार्थना करें, उनकी स्तुति करें। पाँच मिनट के लिए ध्यान लगा करके माँ के सामने अपनी इच्छा को रखें। इसके बाद में जिस जगह आप खड़े हैं उसी जगह एक बार घूम लें। बहुत ही छोटा सा काम होता है, जरूर घूमें। माता रानी को गुड़हल का फूल बहुत पसंद है, इसलिए गुड़हल का फूल जरूर अर्पण करें। आरती के बाद अपने बड़ों का पैर छुएं, उनका आशीर्वाद अवश्य लें। माँ पार्वती, भगवान शंकर और गणेश जी को सारा दिन याद करते हुए ओम नमः शिवाय या श्री गणेशाय नमः इस तरह से मंत्र का जाप करें सारा दिन। किसी की भी बुराई न करें, न किसी की बुराई सुने। मन से, वचन से और तन से माँ पार्वती की आराधना करें, जिससे कि आपका यह पूजा सफल हो। मेरा यह वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिख दें। धन्यवाद।